प्यारे बच्चों, कोविड 19 के कारण इस समय आपका विद्यालय आना स्थगित है। ऐसे में आपकी पढ़ाई निरंतर जारी रहे, इसीलिए हम लेकर आए हैं Digi-SATH कार्यक्रम। इसके माध्यम से आप प्रत्येक दिन सोमवार से शुक्रवार तक पूर्वाह्न 10 से 12 तथा अपराह्न 1 से 2 बजे तक अपनी अपनी कक्षाओं के अनुरूप कार्यक्रम देख सकेंगे। अब पढ़ाई नहीं रुकेगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग झारखंड। जोहार, जेसीईआरटी की डिजिटल शाला में आपका स्वागत है। आज के सत्र में हम कक्षा आठ के हिंदी विषय की पुस्तक भाषा मंजरी के पाठ राम का भरत को संदेश कविता के बारे में जानेंगे।
नमस्कार छात्रों, मैं जयंत कुमार, भाषा शिक्षक, आपका Digi-SATH कार्यक्रम में स्वागत करता हूँ। आज हम लोग कक्षा आठ के हिंदी विषय से संबंधित पाठ राम का भरत को संदेश, राम का भरत को संदेश शीर्षक कविता को समझेंगे, जानेंगे, जिसके कवि तुलसीदास जी हैं। ये कविता आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि कक्षा आठ में बोर्ड की परीक्षा जो होती है उसमें अवश्य ही इस पाठ से प्रश्न पूछे जाते हैं। यह पाठ चूँकि हिंदी भाषा से थोड़ी सी अलग भी है, यह हिंदी की एक प्रचलित बोली अवधी में लिखी गई है। अवधी भाषा थोड़ी सी अलग होती है, थोड़ी दुरूह होती है, इसलिए इसे समझना आपके लिए आवश्यक है। गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना की थी। रामचरितमानस का ही एक अंश इस पाठ में आप जानेंगे। पाठ का शीर्षक देखिए, राम का भरत को संदेश। क्या अर्थ है इसका? इसका अर्थ है राम के द्वारा भरत को दिया गया संदेश। आखिर हम लोग संदेश क्यों देते हैं? जब हमें कोई महत्वपूर्ण बात कहनी होती है तब हम संदेश देते हैं। ऐसी ही महत्वपूर्ण बात राम ने भरत को इस पाठ के माध्यम से दिया होगा, इसे अभी हम लोग जानेंगे। राम की कथा उम्मीद है आप अपने माता-पिता, दादा-दादी चाचा चाची, मामा मामी आदि से थोड़ा न मोड़ा अवश्य ही सुने होंगे। उसी राम कथा से संबंधित यह पाठ है। कहानी यह है कि दशरथ की तीन रानियां थीं, कौशल्या, कैकेयी और सुमित्रा, और दशरथ के चार पुत्र थे। सबसे बड़े राम, उनके बाद भरत, फिर लक्ष्मण और शत्रुघ्न। राम ने जब शिक्षा दीक्षा प्राप्त कर ली तो उस समय के नियम के अनुसार चूँकि वे सबसे बड़े पुत्र थे तो उन्हें राजगद्दी सौंपनी थी। राजा दशरथ ने उसके पहले कैकेयी को दो वरदान दिए हुए थे। जब राम को राजगद्दी देने की बात हुई तो उन्होंने दो वरदान मांगते हुए राम को चौदह वर्ष का वनवास दिया और राजगद्दी भरत के पास रख ली। कैकेयी ने ऐसा किया और राजा दशरथ ने ये वरदान उन्हें दिया भी। चूँकि राम के पिता राजा दशरथ ने उन्हें आज्ञा दी थी चौदह वर्ष वनवास में रहने के लिए, तो राम अपनी पत्नी सीता और छोटे भाई लक्ष्मण के साथ वन के लिए प्रस्थान कर गए। भरत उस समय अयोध्या में नहीं थे, तो जब वे वापस आए और तब तक राजा दशरथ की मृत्यु भी हो चुकी थी और राम भी वन को जा चुके थे, तो उन्हें बहुत दुख होता है। उस अवस्था में राम को वापस लाने के लिए भरत अपने गुरु वशिष्ठ, माताएं एवं अयोध्या वासियों के साथ वन को चले जाते हैं और वन में एक बैठक होती है। राम को वापस लाने की कोशिश की जाती है, लेकिन राम तैयार नहीं होते हैं। अब चूँकि राम वापस नहीं आते तो भरत उनसे कुछ संदेश चाहते हैं जिससे कि वे राजगद्दी को चौदह वर्ष तक संभाल सके। ठीक इसी समय का यह प्रसंग है। इस प्रसंग के अनुसार अब आप पाठ को जानेंगे। मैं पाठ को बोलता भी जाऊंगा और उसका अर्थ भी समझाता जाऊंगा, उसे आप अच्छी तरह से समझ लेंगे ताकि परीक्षा में कोई परेशानी ना हो। छात्रों, रामचरितमानस दोहा और चौपाई छंद में लिखा गया है। दोहा और चौपाई दोनों ही छंद मात्राओं पर आधारित होते हैं।
दोहा छंद में चार चरण होते हैं। पहला और तीसरा चरण तेरह तेरह मात्राओं का होता है, जबकि दूसरा और चौथा चरण ग्यारह मात्राओं वाला होता है। वहीं चौपाई एक सममात्रिक छंद है, इसमें प्रत्येक चरण में सोलह मात्राएँ होती हैं। चूँकि दोहा और चौपाई में ही आपका पाठ है, इसलिए इस बात को आप हमेशा ध्यान में रखेंगे। तो सबसे पहले दोहा की दो पंक्तियाँ यहाँ पर लिखी हुई हैं, इसे देखते हैं। दीन बंधु सुनी बंधु के बचन दीन छलहीन, देश काल अवसर सरिस बोले रामू प्रवीण। स्थिति आपने जान लिया है। उस स्थिति के अनुसार राम ने अपने बंधु, बंधु कहते हैं भाई को, भाई कौन थे? भरत। राम जो कि प्रवीण हैं, कुशल हैं, निपुण हैं, ऐसे देश काल और अवसर के लिए, तो ऐसे ही देश काल और अवसर के अनुरूप राम ने अपने भाई को, जिनका कि वचन दीन और छलहीन था, कपटहीन था, उनके वचन सुनकर दीनबंधु कहेंगे ईश्वर भगवान राम को, जो कि दीन दुखियों के सहायक हों, कल्याण करने वाले हों। तो ऐसे सहायक राम ने भरत के दीन और छलहीन वचन सुनकर उन्हें समझाने के लिए कुछ बात कहा। पंक्तियां देखते हैं। तात तुम्हारी मोरी परिजन की, चिंता गुर ही नृप ही घर बन की। हे तात, तात कहते हैं आदरणीय व्यक्ति को। यहाँ पर राम ने भरत को तात कहा है। वे कहते हैं कि तुम्हारी, मोरी अर्थात मेरी, परिजन अर्थात परिवार की, और घर की तथा वन की, वन वन, तुम्हारी मेरी परिवार की, घर की और वन की चिंता, चिंता गुरु ही, गुरु कौन? वशिष्ठ, मुनि वशिष्ठ जो हैं वे गुरु, और नृप ही अर्थात राजा जनक जो मिथिला के राजा हैं वे, क्योंकि सीता जी के पिता थे राजा जनक, इसलिए वे भी आए थे राम को वापस लाने के लिए, तो वे भी उनके साथ ही हैं। इसलिए राम ने भरत जी को कहा कि हे तात, मेरी, तुम्हारी, घर की, वन की, परिवार की ये सारी चिंताएँ तो गुरु जी की और राजा जनक जी की है। माथे पर गुर मुनि मिथिलेशु, जब हमारे सिर पर, हमारे माथे पर, हमारे ऊपर गुरु हैं, मुनि हैं, मिथिलेशु अर्थात मिथिला के राजा जनक वे हैं, तब हम ही तुम ही, न तो मुझे और न तुम्हें, सपने हूँ मतलब सपने में भी, न कलेशु, कलेश कहते हैं दुख को, तो सपने में भी दुख नहीं हो सकती यदि हमारे ऊपर गुरु और नृप राजा जनक जी हैं तो। मोर तुम्हार परम पुरुषार्थ हूँ, मेरा और तुम्हारा सबसे आगे, परम मतलब सबसे आगे, पुरुषार्थ स्वार्थ, पुरुषार्थ वास्तव में धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, यहाँ पर कर्तव्य से अर्थ है। स्वार्थ अपना स्वार्थ, सुजसु अर्थात सुयश, वो सारे काम जिसके करने से हमारा यश बढ़ता है। धर्म, हमारे धर्म और परमार्थ भी, परमार्थ मतलब दूसरों का कल्याण करना। तो मेरा और तुम्हारा परम कर्तव्य यह है कि स्वार्थ, सुयश और धर्म और दूसरों का कल्याण करें। पितु आयसु, पितु अर्थात पिता, आयसु आज्ञा, आयसु का अर्थ होगा आज्ञा, पिता की आज्ञा पाली ही दूहू भाई, हम दोनों भाई पिता की आज्ञा का पालन करें। तो पिता की आज्ञा क्या थी? पिता की आज्ञा थी चौदह वर्ष तक वनवास राम को और चौदह वर्ष तक राजगद्दी भरत को। तो यह आज्ञा को पालन करने के लिए राम ने भरत को समझाया। लोक वेद, लोक अर्थात सभी लोग, इस संसार के लोग, संसार, लोक अर्थात संसार, वेद उस समय वेद पुराण के अनुसार ही कानून चला करते थे, इसलिए इस संसार और उस समय के नियम का भी भला और राजा की भलाई, भूप कहते हैं राजा को, यहाँ भूप का अर्थ है राजा दशरथ। राजा दशरथ जो कि अब इस संसार में नहीं है, उनका भी भलाई, उनका भी आज्ञा का पालन, उनकी आज्ञा की रक्षा तभी हो सकती है जब हम दोनों भाई उनकी आज्ञा का पालन करें। राम ने कहा कि जो व्यक्ति गुर अर्थात गुरु, पितु पिता, मातु माता, स्वामी उस समय के शासक राजा, सिख शिक्षा पालें। जो व्यक्ति गुरु की, पिता की, माता की, स्वामी की शिक्षा को मानते हैं, वे यदि चले हूँ, चले कुमग अर्थात कुमार्ग, गलत रास्ते पे भी, पग पैर, कुमग गलत रास्ता, पग पैर पर ही उस पर न खाले, खाले कहते हैं गड्ढे को, गहवर गड्ढे। तो जो व्यक्ति गुरु की, पिता की, माता की, स्वामी की शिक्षा के अनुसार चले, उनका पाँव यदि कुमार्ग पर भी जाए तब भी वे गड्ढे में नहीं गिरते, अर्थात उनका नुकसान नहीं होता। अस विचारी, अस मतलब ऐसा, ऐसा विचार करके सब सोच, सारी चिंता छोड़ दो, बिहाई छोड़ देना। ऐसा विचार करके सारी चिंता तुम छोड़ दो और पालहु अवध, अवध अयोध्या जहाँ के वे राजा थे। अवधि अर्थात समय, ये समय है चौदह वर्ष का। चौदह वर्ष तक अयोध्या का पालन करें, उसका शासन करें, राज्य करें, भरी जाई जा करके उनका पालन कीजिए, वहाँ के लोगों का भी, वहाँ के सिंहासन का। देशु कोशु, देश और कोशु, कोशु कोश होगा खजाना, जो पैसा रखा जाता है उसे खजाना कहते हैं। तो ये देशु देश है, अयोध्या है। देश कोश परिजन परिवार, परिजनों का और परिवार का मतलब अपने लोगों का, परिवार का। तो गुरुपद रजही लाग छरु भारू, गुरुपद गुरु के चरण, गुरु के चरण रज, वो धूल, चरणों की धूल लगते ही छरु भारू कम भार वाले, कम भार वाले। तो गुरुपद रज ही लाग छरु भारू का अर्थ हुआ कि जिन पर गुरु की कृपा होती है, ऐसी कृपा पाने वाले लोगों के लिए कोई भी बोझ बहुत कम बोझ लगने लगता है, कम भार लगने लगता है। इसलिए तुम्हें यह सिंहासन, अयोध्या का सिंहासन भारी नहीं लगेगा, आसान लगेगा। तुम मात, तुम मुनि मातु सचिव सिख मानी।
तुम तो मुनि का जो साधु महात्मा लोग होते हैं, वे मातु अर्थात अपनी माता, सचिव, मंत्रियों जो वहाँ के शासन वाले अधिकारी थे, मंत्री, उनके सीख को मानो, उनके सीख को मान करके पालेहु पुहुमी, पुहुमी मतलब पृथ्वी, धरती, पृथ्वी, प्रजा और राजधानी, राजधानी अयोध्या, पृथ्वी, वहाँ के लोग और अयोध्या सब का पालन करो, वहाँ जाकर शासन करो, तभी हमारी भलाई है। अब देखिए फिर से दोहा की दो पंक्तियाँ हैं यहाँ पर। मुखिया मुख सो चाहिए, खान पान कहूँ एक, पालई पोसई सकल अंग, तुलसी सहित विवेक। बहुत महत्वपूर्ण पंक्तियाँ हैं, इसे आप भी अपने जीवन में ला सकते हैं। तुलसी दास कहते हैं कि श्री राम ने भरत को यह सीख दिया कि मुखिया को मुख के समान होना चाहिए। जैसे शरीर है हमारा और शरीर में मुख होता है, मुंह होता है, उसी प्रकार इसी रूपक को उन्होंने यहाँ पर रखा है कि मुखिया को उस मुख के समान होना चाहिए जो खान पान कहूँ खाए पाए, खाए और पिए तो सिर्फ अकेले के लिए। शरीर में मुंह देखिए केवल खाने का काम करता है पहले, तो खाता तो वह अकेला है, लेकिन पालई पोषई, पालन और पोषण, पालन और पोषण सकल अंग, शरीर के सारे अंगों का वह विवेक के साथ बिल्कुल बुद्धिमत्ता पूर्वक पोषण करता है। तो यहाँ पर कहा यह गया कि एक राजा को ऐसा होना चाहिए जो खाए तो अकेले के लिए, लेकिन वह सारी प्रजा को एक समान रूप से देखे और सभी की रक्षा करे, सभी का पालन और पोषण करे। राम ने आगे कहा कि राजधर्म, राजधर्म सर्वस्व एतनोई, सिर्फ इतना, सर्वस्व इतना ही है, एतनोई का अर्थ है इतना ही, राजधर्म सिर्फ इतना ही है कि जिमी मन माह, जिस प्रकार मन में, माह का अर्थ में मनोरथ, मनोरथ का इच्छा, गोई छुपा हुआ होना। तो राजधर्म का सर्वस्व सिर्फ इतना है, जिस प्रकार मन में कोई इच्छा छुपू, छुपी हुई हो और उस इच्छा को पूरा करने के लिए आप काम करें। बंधु प्रबोधु कीन बहु भांति, बंधु अर्थात भाई भरत को उन्होंने प्रबोधु उपदेश दिया, समझाया, कीन बहु भांति बहुत प्रकार से उन्हें समझाया राम ने। लेकिन क्या होता है, बिनु आधार, आधार मतलब अवलंब, कोई वैसा चीज जिसका सहारा ले, बिनु आधार मन तोषु, तोषु का अर्थ संतोष होना, न शांति, शांति न तो संतोष और न ही शांति मिलना। तो भले ही बहुत प्रकार से राम ने समझाया, लेकिन भरत को कोई ऐसा आधार, ऐसा अवलंब चाहिए था जिससे कि वे राजकाज आसानी से चला सकें। इसी कारण उनके मन में न तो संतोष है और न शांति ही है। भरत सील गुर सचिव समाजू। अब आगे देखिए क्या होता है। राम के सामने दो स्थिति होती है कि एक तरफ भरत का शील स्वभाव है, इतना प्रेम है भरत के साथ, और दूसरी ओर गुरु हैं वहाँ पर, सचिव मंत्रीगण हैं, पूरा अयोध्या का समाज है। इन दोनों ही स्थिति में उनके मन में संकोच होता है। रघुराजू अर्थात राम के मन में संकोच होता है, स्नेह के विवश होकर, अर्थात प्रेम के विवश होकर, भरत के प्रेम के विवश होकर, विवश हो जाते हैं वे भरत के प्रेम से, और संकोच करते हैं कि आखिर कौन सी चीज़ वस्तु भरत को दी जाए, क्योंकि वे तो वनवास आए थे और वनवास में उनके पास एक तो तीर धनुष था, और आप जानते होंगे कि चलने के लिए उस समय खड़ाऊं पहना जाता था, वह खड़ाऊ की जोड़ी, यही दो चीज़ें उनके पास थी। तो आखिर वह दें तो क्या दें, ऐसा संकोच उनके मन में था। प्रभु करी कृपा पावरी दिन ही, उन दोनों में से प्रभु ने कृपा करके पावरी अर्थात वही खड़ाऊ, खड़ाऊ दिया उन्होंने भरत को। सादर भरत शीस धरी लीन्ही। भरत ने आदर सहित शीश का अर्थ सिर पर धरी रख लेना, लीन्ही। सादर आदर सहित भरत ने उस खड़ाऊ के जोड़े को अपने सिर पर धारण कर लिया, रख लिया। आगे की पंक्तियाँ। चरण पीठ करुणा निधान के, जनु जुग जामिक प्रजा प्राण के। कहने का अर्थ है कि राम के खड़ाऊ के जोड़े, चरण पीठ खड़ाऊ के जोड़े, करुणा निधान राम, राम के वे खड़ाऊ जो दो की संख्या में होते हैं, जुग का अर्थ दो, जनु का अर्थ ज्यों और जामिक अर्थात पहरेदार। वे दोनों खड़ाऊ के जोड़े जो हैं वे प्रजा के प्राणों के रखवाले हैं, पहरेदार हैं। इस रूप में भरत ने उन्हें स्वीकार किया। संपुट संदूक, भरत ने राम के स्नेह रूपी रत्न को संदूक में रख करके उसे स्वीकार किया। जैसे कि किसी के प्रेम को अपने मन में बसा लेता है, अपने मन रूपी संदूक में बसा लेता है, ठीक उसी प्रकार भरत ने राम के स्नेह को, प्रेम को अपने पास रखा। आखर अर्थात अक्षर, जुग जनु जीव जतन के। आखर अर्थात जो अक्षर हैं, अक्षर हैं राम शब्द जो है राम, राम में दो अक्षर हैं, ये दोनों अक्षर अर्थात राम नाम जैसे कि जीव को र-, के रखवाले हैं, लोगों के रखवाले हैं, उनके आधार हैं। इस रूप में उन्होंने राम के नाम को भी अपने मन में बसाया। कुल कपाट कर कुशल कर्म के, जैसे कुशल कर्म होते हैं ऐसे कर्मों के कपाट कहते हैं दरवाजा के पल्ले को। कुशल कर्मों को जिस प्रकार से बंद करके रखा जा सकता है दरवाजे के अंदर, कुल कपाट, कुल कहेंगे उनके परिजन, उनका कुल रघुकुल, उस रघुकुल के कुशल के लिए दरवाजे के अंदर छुपा कर रखने वाली वस्तु वह खड़ाऊ के जोड़े हैं। विमल अर्थात निर्मल, नयन आंखें, सेवा सुधर्म के, वे खड़ाऊ विमल निर्मल नयनों से निरंतर दर्शनीय हो, इस रूप में उन्होंने रखा।
भरत मुदित अवलंब लहे थे। भरत ने मुदित मन से, मुदित का अर्थ आनंदित होकर, आनंद के साथ, अवलंब अर्थात वह वस्तु जिसका कि आधार हो, जो आधार राम ने भरत को दिया था, तो वो आधार है वे खड़ाऊ। उस खड़ाऊ को मुदित मन से आनंदित होकर अपने पास रख लेते हैं। ठीक उसी तरह अस सुख जस सिय राम रहे थे, इस प्रकार जैसे कि सीता और राम उनके साथ ही निवास कर रहे हों, उनके साथ ही हों, इस रूप में भरत ने खड़ाऊ के जोड़े को अपने पास रख लिया। आइए तुलसीदास जी के बारे में जानते हैं। तुलसीदास जी का जन्म चौदह सौ संतानवे ईस्वी में हुआ था। तुलसीदास का जन्म बांदा जिला, जो कि उत्तर प्रदेश में है, के राजापुर गांव में माना जाता है। कुछ विद्वान इनका जन्म स्थान सोरो भी मानते हैं। ये सम्राट अकबर के समकालीन थे। तुलसीदास ने अवधी और ब्रज भाषा में काव्य रचना की है। इनकी प्रमुख कृतियां हैं रामचरितमानस, विनय पत्रिका, कवितावली, गीतावली और दोहावली। इसके अतिरिक्त भी उन्होंने कुछ रचनाएं की हैं। तो छात्रों, हमने इस पाठ में जाना कि हमारे लिए पिता, गुरु, माता एवं बड़ों की सीख का बहुत महत्व है। हमें समाज के नियमों के साथ चलना चाहिए, नियमों के अनुसार चलना चाहिए। हमें अपने बड़ों की आज्ञा का पालन अवश्य करना चाहिए। इन बातों को यदि हम अपने जीवन में उतार लें तो हमारा जीवन सफल होगा। तो छात्रों, आज का पाठ इतना ही। अगले पाठ के साथ मैं पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए धन्यवाद।
इस प्रसारण से संबंधित सुझाव, अपने प्रश्न इत्यादि आप हमें J C E R T R G at the rate Gmail dot com तथा टोल फ्री नंबर एक आठ शून्य शून्य पाँच सात दो आठ पाँच आठ पाँच पर संपर्क कर सकते हैं।